नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Traders Diary में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं Kalyan jewellers के ऊपर। यहाँ पर बहुत तेजी से यहाँ पर Kalyan jewellers का stock जो है वो गिर चुका है। हमने पिछले यहाँ पर पाँच छः दिन पहले यहाँ पर बात की थी और लगभग लगभग ये अपने सही लेवल पर चल रहा था Kalyan jewellers, लेकिन यहाँ पर आज जो है वो तेज गिरावट आई। गिरावट की कोई वजह यहाँ पर पता नहीं है, किसी को कोई वजह पता नहीं है, लेकिन यहाँ पर stock गिरा जा रहा है। अब यहाँ पर देखेंगे कि क्या ऐसी कोई खबर है, क्या यहाँ पर कंपनी में कुछ गड़बड़ हुई है, इन सब चीज़ों को जानने के साथ ही क्या प्रमोटर अब फिर से सेल तो नहीं करने लगे, इसको भी जानना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे भी हम देखेंगे। और यहाँ पर यहाँ पर जो है कंपनी की तरफ से एक, एक यहाँ पर अपडेट आया जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए हम ये सब चीज़ें देखते हैं, फिर देखते हैं चार्ट को एनालाइज करके, क्योंकि वहाँ पर जो है आपकी सारी चीज़ें जो है वहाँ पर छुपी हुई हैं। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों अभी 66.85 का प्राइस चल रहा है, यहाँ पर लगभग लगभग छः परसेंट की यहाँ पर गिरावट, इकहत्तर रुपए से धड़ाम से यहाँ पर जो है stock गिर गया है सुबह के टाइम। यहाँ पर 90 लाख प्लस यहाँ पर वॉल्यूम्स हो चुके हैं, एक करोड़ के आसपास का वॉल्यूम आ चुका है। अगर मैं आपको वॉल्यूम से ही बताऊं, यहाँ पर वॉल्यूम्स देखना काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है इंपॉर्टेंट है। ये देखिए, ये आपको दिख रहा होगा, ये देखिए मैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर लगातार, यहाँ पर जो है जहाँ पर मैं एरो ले जा रहा हूँ, ये आपको ग्रे कलर का जो दिख रहा है ये वॉल्यूम है। वॉल्यूम देखिए कितना बड़ा यहाँ पर, यहाँ पर आपको इधर उधर दिख रहे होंगे, ये छोटे छोटे वॉल्यूम, बहुत कम शेयर में काम होता है, लेकिन आज देखिए छप्पर फाड़ के जो है एक महीने का वॉल्यूम है। अगर हम तीन महीने का देखें तो भी यहाँ पर जो है अब तक यहाँ पर जो है जून, जून 2021 के बाद यहाँ पर सबसे हैवी वॉल्यूम आज के दिन हुए हैं। आखिरी वॉल्यूम सबसे हैवी हुआ था वो हुआ था दो करोड़ अड़तीस लाख का यहाँ पर जो था वो हुआ था चार जून को। चलिए यहाँ पर जो है वॉल्यूम जो है वो बहुत हैवी है, यहाँ पर जो है stock ने लो लगा दी छाछठ रुपए का। अब यहाँ पर देखते हैं क्या अपडेट आई है ऐसी, तो यहाँ पर कोई अपडेट नहीं है। ये अपडेट मैं आपको बता चुका हूँ, F Y twenty two Q one की यहाँ पर गाइडेंस दे चुके हैं, क्वार्टर वन के रिजल्ट यहाँ पर अच्छे आ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है अनाउंसमेंट हुई कल के दिन, यहाँ पर अनाउंस हो गया है पाँच अगस्त रात को, यहाँ पर जो है अनाउंस हो गया है, यहाँ पर डेट आ, डेट आ चुकी है दस अगस्त को। यहाँ पर सिर्फ एक ही अपडेट है, दस अगस्त को यहाँ पर जो है आपका क्यू वन का रिजल्ट आने वाला है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर क्यू वन का रिजल्ट आपका दस अगस्त को आने वाला है। बाकी यहाँ पर कोई दिक्कत की बात नहीं है, कुछ भी यहाँ पर जो है आपकी कोई न्यूज़ नहीं है, कंपनी में कुछ भी यहाँ पर ऐसा देखने को नहीं मिला है, कुछ भी यहाँ पर ऐसा नहीं है जिसकी वजह से यहाँ पर जो है गिर जाए, कोई ऐसी न्यूज़ नहीं है इस वक्त तो नहीं है, कुछ बाद में निकल गया है तो कुछ पता नहीं, लेकिन अब तक जो है कोई न्यूज़ नहीं है। अगर हम देखेंगे सारी चीज़ें यहाँ पर वही हैं, यहाँ पर कुछ भी ऐसा चेंज नहीं है दोस्तों। यहाँ पर जो है अगर हम बात करें, लेकिन यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप देखें तो भी यहाँ पर जो है प्रमोटर ने जिस तरीके से सोलह परसेंट अपना खाली किया, लगता है कि इतनी सेलिंग प्रेशर आ रही है, कहीं ये डर है कि प्रमोटर यहाँ पर सेल तो नहीं करने पे आ गया, या एफ I I तो मिलकर यहाँ पर सेल नहीं करने लगे, या फिर ये ऑपरेटर की चाल है जो कि आप रिटेल इन्वेस्टर को अब यहाँ से निकालना चाहते हैं, क्योंकि क्यू वन का अगर रिजल्ट अच्छा आ जाता है तो बेधड़क ये यहाँ पर जो है शेयर यहाँ पर कमाल करके दिखा सकता है, क्योंकि अंडर परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है दिखा चुका है ये शेयर।
शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या देखना है आपको, कुछ नहीं यहाँ पर जो है। आप सीधे देखते हैं क्या यहाँ पर कोई यहाँ पर जो इंसाइडर यहाँ पर तो नहीं है। यहाँ पर दोस्तों कोई भी यहाँ पर ना तो बल्क में है, ना ब्लॉक डील हुई है, ना इंसाइडर कुछ हुआ है जिसकी वजह से ये शेयर गिर जाए। हालांकि यहाँ पर जो है अब तक तो रिपोर्ट सामने नहीं आई है, यहाँ पर और छानबीन करेंगे तो यहाँ पर कुछ निकल कर आ सकता है, या तो आज यहाँ पर कल यहाँ पर जो है आपको अपडेट दे सकते हैं यहाँ पर जो है कि यहाँ पर कुछ सेलिंग वेलिंग हुई है, ये देखना पड़ेगा। लेकिन अब तक जो है बहुत हैवी वॉल्यूम हो चुके हैं इस स्टॉक के अंदर, बहुत ज़्यादा हैवी वॉल्यूम हो चुके हैं। लेकिन कुल मिला के हम लोग को टेक्निकली चलना है, हम लोग को नहीं पता कौन सेल कर रहा है, कौन क्या कर रहा है, क्या ऑपरेटर की चाल है, नहीं पता। कंपनी की जैसी थी वैसी की वैसी है, यहाँ पर कोई भी ऐसा एक्स्ट्रा चीज़ नहीं आई है जिसकी वजह से ये धड़ाम से गिर जाए। अंडर परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा है इस कंपनी के अंदर, आईपीओ से लेकर अब तक जो है अंडर परफॉर्मेंस ही इसने की है। छाछठ के लेवल्स हैं। अब अब देखते हैं इसका चार्ट, चार्ट क्या बोलता है, यहाँ पर देखना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है कि सपोर्ट कहाँ पर है। चलिए देखते हैं चार्ट को। तो दोस्तों ये चार्ट है छः, आज छः अगस्त का दिन है, ये चार्ट है दोस्तों, इंट्राडे चार्ट है। और देखिए लगातार जो है गिरने के बाद यहाँ पर जो है ना तो हाई तोड़ा ना ही और एक्स्ट्रा लो बनाया। 67.80 के आसपास का गिरने के बाद हाई था। और यहाँ पर अगर हम लो की बात करें तो लो है आपका 66.10 रुपीज़। तो यहाँ पर अगर हम एम ई सी डी की बात करें इस वक्त, तो यहाँ पर कोई ऐसा सिग्नल यहाँ पर जनरेट नहीं हो रहा है एम ई सी डी में कि यहाँ पर जो है बहुत तंगड़ी यहाँ पर बाइंग आ जाए। हो सकता है कि ये रिकवर हो जाए, कोई बड़ी बात नहीं है। उम्मीद है आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा। अभी, अभी जो है स्टॉक जो है वो एक तरफा यहाँ पर चल रहा है, यानी कि यहाँ पर रेंज बाउंड में स्टॉक आ चुका है। अब चलिए सबसे इम्पोर्टेंट देखते हैं कि असल में ऐसा कौन सा लेवल था। ये लेवल था, ये लमसम लमसम यहाँ पर जो लेवल है वो सबसे इम्पोर्टेंट लेवल जो था वो आपका था 66.55। उसे तोड़ दिया इस स्टॉक ने, उसे तोड़ दिया था, एक वक्त तो तोड़ दिया था। अब रिकवरी थोड़ी वहाँ से दिख रही है, क्योंकि यही वो लेवल था जहाँ से इसने ऊपर चलना स्टार्ट किया था और लमसम लमसम हाई लगाया था 80, 82, 83, 84 जो भी था। यहाँ पर जो है नब्बे रुपये का हाई लगाया था आईपीओ के बाद। अगर हम इस हाई का देखें, इसके लो का देखें, तो यहाँ पर जो है एक नया लो यहाँ पर जो है काट कर बना दिया इस स्टॉक ने। इस स्टॉक का कुछ भी यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा क्या चल रहा है, कुछ भी यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा है। कभी हैवी वॉल्यूम्स हो जाएंगे तो कभी यहाँ पर लो वॉल्यूम्स हो जाएंगे, एकदम जो है वो यहाँ पर अलग ही तमाशा सा यहाँ पर चल रहा है। यहाँ पर जो है सबसे, अगर हम कहें सबसे बेकार रिटर्न ये दे रहे हैं, ये Kalyan jewellers की बात है। ये आईपीओ के बाद जो है अंडर परफॉर्मेंस जो है वो गहरा रही है। लगातार देखिए किस तरीके से जो है यहाँ पर, यहाँ पर कुछ भी यहाँ पर जो है ठीक तो मज़ा तो नहीं आ रहा है।
यहाँ पर हर पैमाने पे जो है वो डाउन साइड ही अचानक से आ जाती है इस स्टॉक के अंदर। इतना ज़्यादा डाउन साइड आ जाती है समझ में नहीं आ रहा क्या एक्यूमुलेशन चल रहा है, क्या यहाँ पर ऑपरेटर की चाल चल रही है। कुछ भी यहाँ पर जो कहना जो है वो इतना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है कि यहाँ पर जो है कुछ नहीं कह सकते। यहाँ पर अगर यहाँ पर और यहाँ पर बनाते हैं लमसम लमसम यहाँ पर क्या बताएं, यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है दिक्कतों की बात ही है। और ये ये एक ऐसी जगह थी कि यहाँ से जो है स्टॉक ने ब्रेकआउट दे दिया है, लेकिन यहाँ पर अब जो है माहौल ख़राब होते हुए नज़र आ रहा है। कुल मिलाकर मुद्दे की बात यह है कि ये सबसे इम्पोर्टेंट लेवल है। अगर आज ये डे लो के आसपास बंद हुआ, जो कि डे लो 66.10 के आसपास है, डे लो से भी अगर नीचे बंद होता है ये स्टॉक, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा दिक्कतें जो है वो गहराएंगी। इस स्टॉक को जो है तब तक के लिए अवॉइड कर दीजिए जब तक इसका Q1 नहीं आ रहा है, यानी 10 अगस्त के दिन। 10 अगस्त तक देखिए, 10 अगस्त को अगर Q1 अच्छा आ जाता है तो ठीक है, नहीं तो यहाँ से जो है आप अपनी पोजीशन जो है वो स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं अगर आप प्रॉफिटेबल हैं। ये एक एडवाइस है बस, और कुछ नहीं है। लेकिन यहाँ पर Q1 अगर अच्छा आ जाता है तो यहाँ पर देखना पड़ेगा कि यहाँ पर जो है अच्छा खासा यहाँ पर रिटर्न ये स्टॉक बना के दे सकता है। लेकिन यहाँ पर जो है हमेशा खरीदने की राय रही है, छप्पन रुपये पर भी खरीदवाया यहाँ पर जो है, क्योंकि स्टॉक है यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो फंड हाउसेस हैं या जो कहें या यहाँ पर जो प्रमोटर हैं, पता नहीं इन दोनों में से यहाँ पर जो है कुछ चल रहा है या ऑपरेटर की चाल है कि यहाँ पर ये स्टॉक घड़ा बटा जो घटा और बढ़ा देते हैं अचानक से। तो कुछ भी यहाँ पर जो है कहना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है इस स्टॉक के लिए, क्योंकि हम देख रहे हैं कब से हम वेट कर रहे हैं, आज से नहीं कब से हम वेट कर रहे हैं। जब मैंने मैं, मतलब ये लमसम लमसम हमारी पाँच महीने से बात हो रही है, लमसम ये अप्रैल से हमारी बात हो रही है Kalyan jewellers के ऊपर। और यहाँ पर जो है अंडर परफॉर्मेंस जो है वो तो हमने साथ में ही देखी है, लेकिन यहाँ पर जो है कुछ भी यहाँ पर कहना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। हालांकि ये अब ये आ चुका है बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पर, ये इंपॉर्टेंट लेवल बच गया तो then okay है, अगर नहीं बचा तो यहाँ पर जो है नीचे के लेवल पर अगर बंद होता है 66.10 या 65.90 या जो भी है, तो उसके अगले दिन देखिएगा क्या ये 67 के ऊपर क्लोजिंग देता है, यानी अगर दूसरे दिन भी, यानी मंडे के दिन, अब तो आने वाला मंडे है, मंडे के दिन भी अगर 67.10 के ऊपर जो है अपनी क्लोजिंग नहीं देता है, 67 के ऊपर क्लोजिंग नहीं देता है, then यहाँ पर जो है सेल्स सिग्नल जनरेट होगा। अगर हम आप बात करें यहाँ पर जो है, मुझे लगता है यहाँ पर जो है ओवरसोल्ड में ये तो आ चुका है, ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा ओवरसोल्ड है। ऐसा कोई दिन नहीं है, MACD ये बता रहा है कब की बात है ये आपको मैं बताऊं, ये 21 जून की बात है, 21 जून से अब तक जो है, 21 जून भी छोड़िए, यहाँ पर तो सेलिंग आने लगी थी। 10 जून से अगर हम बात करें, 10 जून से जो है ऐसा यहाँ पर ट्रेंड बन के रह गया है कि अब तक के दिन, आज तक के दिन जो है अभी तक हालत इस स्टॉक की ठीक नहीं हुई। कहाँ से सेलिंग प्रेशर आ जाता है, कहाँ से ये गायब हो जाता है, कहाँ से अचानक से बाइंग आ जाती है, कुछ भी यहाँ पर कहना बहुत इम्पॉसिबल है, पॉसिबल है। तो यहाँ पर जो है स्टॉक को जो है अपने यहाँ पर जो है आप गौर करिए, यहाँ पर Q1 के रिजल्ट आ जा, आ जाने दीजिए। Q1 के रिजल्ट पर हम बात करेंगे, इसको समझेंगे, तब यहाँ पर कुछ डिसीजन लेंगे। लेकिन Q1 से पहले यहाँ पर गिरावट आ गई है, लेकिन इस स्टॉक के बारे में कुछ भी कहना इम्पॉसिबल है। तो आप जो है अपने यहाँ पर जो है स्टॉप लॉसेस लेके चलिए। यहाँ पर जो है ज़्यादा ज़्यादा क्या, जहाँ से इसने बाइंग करी पचपन रुपये, सिर्फ दस रुपये दूर का है। यहाँ पर जो है अगर लॉन्ग टर्म वाले हैं तो यहाँ पर जो बने रहिएगा, शॉर्ट टर्म वाले जो हैं वो यहाँ पर स्टॉप लॉस आपको रखना बहुत ज़रूरी है। देखिए इस स्टॉक में कुछ भी हो रहा है अचानक से, यहाँ पर जो है कुछ भी यहाँ पर जो है अचानक से होने लगता है। कुल मिला के मुद्दे की बात यह है, और कुल मिला के मुद्दे की बात यह है कि यहाँ से ये जो लेवल था जो मैं आपको दिखा रहा हूँ सत्तर रुपये दस पैसे, यहाँ से ये स्टॉक टूट गया। तो पहला सपोर्ट तो आपका जो सबसे इम्पोर्टेंट था वो तो चला ही गया। तो कुल मिला के आपको अपना डिसीजन लेना है दोस्तों। यहाँ पर जो है कुछ भी यहाँ पर चल रहा है, यहाँ पर कुछ भी कहना बहुत ही इम्पॉसिबल है। ना तो कोई चीज़ बाहर आ रही है, ना तो कोई चीज़ यहाँ पर जो है पता चल रही है। जो चार्ट जो कह रहा है उसी हिसाब से हम चलते हैं, लेकिन यहाँ पर लगातार यहाँ पर जो है गिरावट आ जाती है। कुछ भी कहना इस स्टॉक के लिए आसान नहीं है। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर नई बाइंग जो है वो अवॉइड कर दीजिए जब तक इसके Q1 के रिजल्ट आपको ना मिल जाए। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। स्टॉप लॉस जहाँ तक है आपको यहाँ पर रखना चाहिए। यहाँ पर जो है पचपन के लेवल जो है, जहाँ से इसने अपना यहाँ पर जो है बाइंग दिखाई थी पचपन रुपए की, चाहे लॉन्ग टर्म हो चाहे शॉर्ट टर्म हो, आपको यहाँ पर रखना चाहिए, क्योंकि कभी भी यहाँ पर जो है कुछ भी हो जाता है, यहाँ पर कुछ भी कहना बहुत ही इंपॉसिबल है। और अगर आप कहें Q1 के रिजल्ट अगर अच्छे नहीं आए तो क्या होगा, तो तब की हम तब बात करेंगे। अभी जो मैंने यहाँ पर अवॉइड की बात करी है, यहाँ पर जो है वो उसको ध्यान में रखिए, नई बाइंग यहाँ पर आपको नहीं करनी है। उम्मीद है आपको ये पूरी बात समझ में आ गई होगी। आपके सामने पूरा चार्ट है, कुछ भी कहना यहाँ पर इम्पॉसिबल है, यहाँ पर सीधी अपनी राय है दोस्तों, यहाँ पर जो है कुछ भी कहना इम्पॉसिबल है। तो अगर आपको इस वीडियो में कुछ समझ में ना आया हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पूछ लीजिएगा। अगर कुछ पूछना हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पूछ लीजिएगा। अगर कुछ बताना हो इसके बारे में, कुछ आपको कुछ खबर पता हो तो प्लीज़ यहाँ पर जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा दोस्तों यहाँ पर। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, चैनल करिए सब्सक्राइब करिए, प्लस आपको बेल आइकन जरूर दबाना है ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहे और Kalyan jewellers के जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास आते रहे। तो आप दीजिए मुझे इजाज़त, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों।